Welcome to Pywix classes. आज की क्लास में हम बात करेंगे sql views के बारे में। सबसे पहले हम sql views का बेसिक समझेंगे, देन इसके बाद में हम प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन देखेंगे कि कैसे हम sql views को बना सकते हैं DBMS के अंदर। तो स्टार्ट करते हैं हमारी आज की क्लास को। सबसे पहले views होते क्या हैं? जब भी views के बारे में बात की जाती है तो हमारे पास में सबसे बेसिक डेफिनेशन यही निकल कर आती है कि views क्या है, एक वर्चुअल टेबल है। वर्चुअल टेबल क्यों बोला जाता है? क्योंकि जो views होते हैं कभी भी फिजिकल स्पेस एक्वायर नहीं करते हैं, कभी भी मेमोरी में स्पेस नहीं लेते हैं। जो पहले से बनी हुई टेबल होती है उसी का स्पेस को ये यूज में लेते हैं, तो इस कारण से इसे वर्चुअल टेबल बोलते हैं। लेकिन अगर हम बात करें views की एक बेसिक डेफिनेशन के बारे में, एक एक्चुअल डेफिनेशन के बारे में, तो views होते क्या हैं? Views is a SQL query. Views अलग से कुछ नहीं है, sql की क्वेरी है एक, जिसे कि हमने डेटाबेस में स्टोर करवा दिया है एक नए नाम से, उस नए नाम को ही हम view बोलते हैं। sql की कोई भी क्वेरी, लाइक मैंने सिलेक्ट की एक क्वेरी थी जो मैं लगाना चाहता था, उस सिलेक्ट की क्वेरी को मैंने डेटाबेस में स्टोर करवा दिया एक नए नाम से। अब जब भी मैं उस नए नाम से इसे कॉल करूंगा तो मेरी क्या होगी, वो सिलेक्ट की क्वेरी कॉल होगी और हमें क्या लगेगा कि हमारी डेटाबेस के अंदर एक अलग से टेबल बनी हुई है। तो ऐसी कोई टेबल प्रेजेंट नहीं है, बस उसने कोई स्पेस भी नहीं ले रखा, लेकिन हमारे पास में एक क्वेरी है, उस क्वेरी को हमने एक नाम दे दिया और उसी को क्या बोला जाता है, view बोला जाता है। तो यहाँ पर जो view की डेफिनेशन बनकर आती है, view is a SQL query that is stored in a database, जो डेटाबेस में स्टोर्ड है query with a associated name, और इसे कुछ एक नाम दिया हुआ है। अभी हम देखते हैं कि view के बारे में आगे समझने की कोशिश करते हैं। हमारे पास में एक डेटाबेस है, डेटाबेस के अंदर एक टेबल है, टेबल के अंदर हमारे पास में फाइव कॉलम्स हैं। पहला कॉलम का नाम है स्कॉलर नंबर, देन हमारे पास में है S name, class, fees, scholarship and total fees. तो हमारे पास में ये टेबल थी। अब मुझे क्या था कि मुझे इस टेबल के ऊपर कोई सिलेक्ट की क्वेरी लगाना चाहता था और मैं ये चाहता था कि वो मुझे डेटा मिल जाए और मैं कुछ पार्ट ऑफ डेटा चाहता हूं। तो मैंने क्या किया, एक view बना के रख लिया, जिससे होगा क्या, इसी टेबल का कुछ पार्ट जो मैं देखना चाहता हूं वो एज ए view मैं उसे देख पाऊंगा और मुझे बाकी डेटा नजर भी नहीं आएगा, जिससे क्या होगा, हमारी डेटा की सिक्योरिटी भी बढ़ती है। तो समझने के लिए देखिए, मैंने यहाँ पर एक view की क्वेरी लिखी है, create view, view का नेम Create लिखना है, view लिखना है, ये कीवर्ड हो गए दोनों। यहाँ पर view का नेम कुछ भी दे सकते हो, लाइक मैंने यहाँ पर जो नाम दिया वो दिया एस टी यू view दे दिया। create view, view का name, then as, as a keyword लगाना है आपने।
देन आपने जो क्वेरी लगाना चाहते हो, जिस क्वेरी को, मतलब अब मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, एक सिलेक्ट की क्वेरी लगा रहा हूँ, जो पीछे मैंने डेफिनेशन आपको बताई थी, इस क्वेरी को, जो ये सिलेक्ट की क्वेरी है, इस क्वेरी को ही एक नया नाम दे दिया जाएगा और क्या नाम दे दिया जाएगा, एस टी यू व्यू दे दिया जाएगा। तो इस क्वेरी में मैंने क्या लिखा, सिलेक्ट एस नेम और क्लास फ्रॉम स्टूडेंट, इस टेबल का नाम स्टूडेंट है और इसके अंदर से मैं एस नेम और क्लास, मतलब इस वाले कॉलम को और इस वाले कॉलम को मैं अलग से बाहर निकाल के रखना चाहता हूं। मतलब क्या हो गया, इन दोनों, इस क्वेरी से जो भी रिजल्ट निकल कर आएगा उस रिजल्ट को हमने नाम दे दिया एस टी यू व्यू, और वो रिजल्ट अलग से मेमोरी में स्पेस भी नहीं लेगा। तो जैसे कि अगर हम देखना चाहें तो कुछ ऐसा, मतलब ये हमारा व्यू हो गया, व्यू पड़ा कहां पर है, उस टेबल के अंदर ही पड़ा है, बाहर कोई मेमोरी नहीं ली है, तो टेबल के अंदर ही पड़ा है, इस कारण से वर्चुअल हो गया। और अब हमें बार बार क्वेरी लगाने की जरूरत नहीं है। अब जब भी मैं एस टी यू व्यू के ऊपर काम करूंगा तो मेरा इतना सा डेटा ही एक्सेस हो पाएगा, बाकी डेटा के ऊपर कुछ भी काम नहीं होगा। तो जब भी हम किसी यूजर को, मान लेते हैं कि एक कंपनी है, कंपनी के अंदर अलग-अलग लेवल पर अलग-अलग यूजर्स हैं और अलग-अलग यूजर्स को हम अलग-अलग टाइप की परमिशन देना चाहते हैं कि ये टेबल का इतना ही पार्ट देख सके, ये टेबल का इतना ही पार्ट देख सके, तो हम क्या करते हैं, उस मेन टेबल के अलग-अलग views बना देते हैं और व्यू बनाने के बाद में अलग-अलग व्यू अलग-अलग यूजर को प्रोवाइड कर दिए जाते हैं। तो ये सिक्योरिटी पर्पज के लिए भी हो जाते हैं। तो ये हमारी मेन टेबल हो गई है। मेन टेबल के अंदर हमने क्या बना दिया, व्यू बना दिया है। आगे बात करते हैं टाइप्स ऑफ sql views की। देखिए sql views की बात करने के लिए सबसे पहले हम समझते हैं कि हमारे पास एक टेबल है, इस टेबल को हम बोलेंगे बेस टेबल। बेस टेबल जो हमारी मेन टेबल है जिससे हम व्यू बनाने वाले हैं। मान लेते हैं कि मैंने इन दोनों कॉलम को एज ए व्यू ऐड कर दिया, मतलब मैंने क्वेरी लगाई। अभी मैं आपको सारी क्वेरी समझाने वाला हूं प्रैक्टिकली। तो मैंने क्या किया, ये जो टेबल थी इस टेबल से किसी दो कॉलम को मैंने एज ए व्यू बना लिया। एक बार समझने के लिए मैंने इसे साइड में रख दिया, ठीक है। अब ये मेरी बेस टेबल है और ये मेरी कौन सी टेबल है, जो व्यू बनकर आया, जो कि वर्चुअल टेबल है। अगर मैं बेस टेबल में कुछ चेंजेस करूंगा, मतलब अगर मैं इस टेबल में कुछ चेंजेस करूंगा तो ऑब्वियस है व्यू में तो चेंज होगा ही होगा, इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है। बेस टेबल में चेंज करूंगा, View table में चेंज होगा, यस होगा। लेकिन इसका उल्टा बात करते हैं, अगर मैं व्यू में चेंज करूं, क्या बेस टेबल में चेंज होगा या नहीं होगा? इसके बेस पर हमने sql views को दो कैटेगरी में डिवाइड किए हैं। अगर मैं व्यू में चेंज करता हूं और मेरी बेस टेबल में चेंज होता है तो उसे बोलते हैं updatable view. और अगर मैं व्यू में चेंज ही ना कर पाऊं, मतलब व्यू में कोई चेंजेस ही ना हो और उसका रिफ्लेक्ट यहाँ कोई दिखे ही ना, तो वो कौन से हो जाएंगे, read-only views हो जाएंगे। समझ आई बात? क्या बोला मैंने, दोबारा बोलता हूं मैं कि अगर मैंने व्यू में कुछ भी चेंजेस करता हूं व्यू में कुछ भी चेंजेस करता हूं और उसका इफेक्ट अगर मुझे बेस टेबल में देखने को मिलता है, that is the updatable view, मतलब व्यू के अंदर अपडेट किया जा सकता है। लेकिन अगर मैं व्यू के अंदर कुछ चेंजेस ही ना कर पाऊं और व्यू के चेंजेस मेरे ओरिजिनल टेबल या बेस टेबल में कुछ रिफ्लेक्ट ही ना हो, that is the read only view. तो updatable view तो बनाना इजी है, हम दोनों टाइप के देखेंगे, लेकिन read-only views कैसे होगा? अगर मैं ऐसा व्यू बनाता हूं जिसके अंदर मैंने कोई क्वेरी ऐसे लगाई है, सिलेक्ट की क्वेरी कोई ऐसी क्वेरी यूज में ली है जो कि नेस्टेड क्वेरी है, या मैंने कोई ऐसा क्लोज यूज किया है लाइक ग्रुप बाय क्लोज मैंने इसके अंदर यूज किया हुआ है, या मैंने कोई डिस्टिंक्ट कीवर्ड का यूज किया हुआ है, तो ऐसे सिलेक्ट की क्वेरी या ऐसी कंडीशन लगाई है और नेस्टेड कंडीशन, कॉम्प्लेक्स कंडीशंस लगाई है, मल्टीपल टेबल का इस्तेमाल किया हुआ है, तो ऐसे क्वेरीज का इस्तेमाल करके जब भी व्यू बनाया जाएगा वो हमेशा read-only view होता है। तो read-only view कब होगा? लाइक like अभी मैंने बोला कि ग्रुप बाय क्लोज का अगर मैं इस्तेमाल कर लेता हूं अपने व्यू बनाने के लिए, पीछे हमने क्वेरी पढ़ी थी create view, व्यू का नेम एज, देन मैंने सिलेक्ट की क्वेरी लिखी थी। अगर सिलेक्ट की क्वेरी के अंदर मैं ग्रुप बाय क्लोज का इस्तेमाल कर लूंगा तो जो मेरा व्यू बनकर आएगा वो मेरा read-only view होगा। एक तो बात ये हो गई। कुछ और पॉइंट्स देखें, अगर नेस्टेड क्वेरी यूज की है, कॉम्प्लेक्स क्वेरी का अगर आप इस्तेमाल करते हो तो जो व्यू बनकर आएगा वो हमेशा read-only view होगा। एंड लास्ट थिंग हम बात करें मल्टीपल टेबल, सिंगल टेबल से व्यू बनाया है तो, तो updatable view है, मतलब व्यू में चेंज करो ओरिजिनल टेबल में चेंज हो जाएगा, या ओरिजिनल टेबल में चेंज करो व्यू में चेंज हो जाएगा। लेकिन अगर आपने मल्टीपल टेबल, दो या दो से ज्यादा टेबल का यूज कर रहे हो, मतलब सिलेक्ट की क्वेरी के अंदर मल्टीपल टेबल इस्तेमाल में लेकर आ रहे हो, देन जो व्यू बनकर आएगा वो कैसा रहेगा, read-only view रहेगा। तो ये तो हो गई बेसिक्स बात हो गई कि व्यू होते क्या है और व्यू के बारे में हमने बेसिक बात कर ली। अब हम देखते हैं कि इसे कैसे इंप्लीमेंट किया जाता है। तो इसका थोड़ा प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन चेक कर लेते हैं व्यू के बारे में। तो सबसे पहले इसके लिए मैंने यहाँ पर जो सॉफ्टवेयर काम में लूंगा वो मेरा है sql योग। ये रहा मेरा sql योग सॉफ्टवेयर है और इसके ऊपर मैं अपना व्यू बनाऊंगा। तो सबसे पहले मैंने आपके टाइम सेविंग के लिए क्या करके क्वेरीज को लिख के रखा हुआ है, मैं जस्ट यहाँ पर कॉपी पेस्ट करूंगा और आपको क्वेरीज को रन करके दिखाऊंगा। तो सबसे पहले देखते हैं हमारे पास में सबसे पहले क्या करना होता है। जब भी मुझे कोई क्वेरी रन करनी होगी तो सबसे पहले मुझे डेटाबेस बनाना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम एक डेटाबेस बना लेते हैं। डेटाबेस का नाम हम रख लेते हैं स्कूल। तो यहाँ पर मैंने ये लिख दी क्वेरी। क्वेरी क्या है आप खुद देख सकते हो, क्रिएट डेटाबेस, डेटाबेस का नेम आपको पता है, डेटाबेस बनाने की क्वेरी यही होती है। हम इस क्वेरी को रन करते हैं और रन करने से हमारी क्वेरी रन हो गई है और यहाँ पर मैं इसे रिफ्रेश करता हूँ तो देखिए मेरा एक डेटाबेस बन गया स्कूल नाम से। उसके बाद आपको पता है क्या करना है, इसके बाद में मुझे इस डेटाबेस को यूज करना है। इस डेटाबेस को यूज करना है तो हमें यूज करने की एक कमांड लिख देते हैं, यूज डेटाबेस का नेम, यूज देन डेटाबेस का नेम, और ये मेरा डेटाबेस यहाँ पर सिलेक्ट हो चुका है स्कूल नाम का। देखिए यहाँ पर स्कूल नाम का डेटाबेस मेरा सिलेक्ट हो चुका है। अब मुझे क्या करना है, इस डेटाबेस के अंदर पहले एक टेबल बनाऊंगा, फिर टेबल से क्या बनाऊंगा, व्यू बनाऊंगा। तो सबसे पहले टेबल बनाते हैं।
तो टेबल बनाते हैं सबसे पहले। तो टेबल के लिए यहाँ पर हमारे पास में ये रही कमांड, क्वेरी मैं यहाँ से कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ और यहाँ पर मैं पेस्ट कर देता हूँ। क्या क्वेरी लिखी है मैंने, एक टेबल बना रहा हूँ, Create टेबल, टेबल का नेम, देन उसके बाद में उस टेबल के अंदर मैं यहाँ पर चार कॉलम ले रहा हूँ। स्कॉलर नंबर ले रहा हूँ, एस नेम ले रहा हूँ, क्लास ले रहा हूँ, फीस स्कॉलरशिप ले रहा हूँ, टोटल फीस ले रहा हूँ। टोटल हमारे पास में ये सारे कॉलम्स आ गए। फाइव कॉलम्स की हमने टेबल बनानी है। इस टेबल को मैं एग्जीक्यूट करवा देता हूँ और ये मेरी टेबल एग्जीक्यूट हो चुकी है और मेरी टेबल यहाँ पर बन चुकी है। ये देखिए टेबल यहाँ पर हमारी शो होनी स्टार्ट हो गई है, स्टूडेंट नाम की टेबल बन चुकी है। इसी तरीके से मैं एक सेकंड टेबल और बना लेता हूँ आपके लिए स्टूडेंट मार्क्स नाम से। तो यहाँ पर Create टेबल, टेबल का name that is student marks, then उसके बाद में मैंने पहला कॉलम लिया marks ID, then scholar number, then marks, और ये हमने ये सारे के सारे एट्रीब्यूट उसके अंदर ऐड ऑन कर दिए हैं। अब इस टेबल को भी हम एग्जीक्यूट करवा लेते हैं, मतलब टेबल बना लेते हैं। ये लीजिए हमारी टेबल बन गई। मतलब अभी तक मैंने डेटाबेस बना लिया, डेटाबेस को यूज कर लिया, देन उसके बाद में मैंने दो टेबल बनाई है। रिफ्रेश करके मैं आपको दिखा भी देता हूँ। यहाँ पर पैनल के ऊपर स्कूल डेटाबेस बनाया था, स्कूल डेटाबेस के अंदर दो टेबल बन गई, स्टूडेंट नाम से और स्टूडेंट मार्क्स नाम से। टेबल हमारी रेडी हो चुकी है। अब हमारा काम क्या है, हमें व्यू बनाना है। मैं आपको दोनों टाइप के व्यू बना के दिखाऊंगा। पहले मैं आपको सिंगल टेबल से व्यू बना के दिखा देता हूँ, देन मल्टीपल टेबल से व्यू बना के दिखा देता हूँ, ताकि आपको कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो जाए। तो सबसे पहले हम टेबल, सिंगल टेबल से अगर व्यू बनाना चाहेंगे तो हमारे पास में एक क्वेरी है, ये रही। इस क्वेरी, वैसे तो ये क्वेरी जो है हमारे पास मल्टीपल टेबल वाली है, लेकिन मैं इसको सिंगल में बदल देता हूँ। हाँ जी, तो क्वेरी लिखते हैं create view, व्यू का नेम एज, एज के बाद में हमने क्या करना है, हम एक ही टेबल से बनाना चाहते हैं तो हमारे पास में क्या क्या चीजें चाहिए। मान लेते हैं कि मैं तो एक तो स्कॉलर नंबर लेके चलना चाहता हूँ, एक स्टूडेंट का नेम लेकर चलना चाहते हैं। हम बस दो ही चीजें ले लेते हैं, बाकी चीजों को हम रिमूव कर देते हैं, डिलीट कर देते हैं। तो हमारे पास में फ्रॉम स्टूडेंट, आप क्वेरी पढ़ के देखिए, आपको क्वेरी इजीली समझ में आ जाएगी। इसमें हमने कुछ भी ऐसा नहीं लिखने वाले। ये लीजिए, ये हमारी क्वेरी हो गई रेडी। क्या लिखा मैंने, पढ़िए, create view, व्यू का नेम एज, देन उसके बाद क्या लिखा, सिलेक्ट स्कॉलर नंबर और एस नेम फ्रॉम स्टूडेंट। मतलब क्या किया मैंने, एक आपके लिए व्यू बनाया जिस व्यू का नाम मैंने क्या रख दिया, एस टी यू व्यू रख दिया।
उसके अंदर मैंने एक ही टेबल का इस्तेमाल किया। कौन सी टेबल का इस्तेमाल कर रहा हूँ मैं? स्टूडेंट टेबल का इस्तेमाल कर रहा हूँ। और स्टूडेंट टेबल जिसके अंदर पहले से पाँच कॉलम थे, उन पाँचों कॉलम में से मैंने कोई भी दो कॉलम जैसे कि स्कॉलर नंबर और एस नेम, इन दोनों को पिक कर लिया। अब होगा क्या, इस क्वेरी का जो भी रिजल्ट होगा वो हमारे पास में एस टी यू व्यू नाम से स्टोर हो जाएगा, अलग से स्पेस नहीं लेगा, बस उसी को एक नया नाम दे दिया जाएगा, वर्चुअल टेबल हमारी क्रिएट हो जाएगी। तो रन करके देखते हैं और हमारा व्यू बना या नहीं बना चेक करते हैं। और हमने देखा कि हमारा ये व्यू वन सक्सेसफुल क्वेरी देखो लिखा हुआ आ रहा है, हमारा व्यू बनकर रेडी हो चुका है। अब व्यू बन गया, व्यू के ऊपर अगर हमें कुछ और क्वेरी लगानी हो, व्यू को चेक करना हो, इंसर्ट करना हो, अब हम इसके ऊपर सारा काम कर सकते हैं। करके दिखाता हूं मैं आपको, क्योंकि मैंने सिंगल टेबल का व्यू बनाया है, मतलब ये मेरा updatable view है, मतलब इसके अंदर अगर मैं कुछ भी चेंजेस करूंगा तो वो सारे चेंजेस मेरे यहाँ पर रिफ्लेक्ट दिखेंगे। तो करके दिखाता हूं मैं आपको। मैं इंसर्ट की क्वेरी भी यहाँ से कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ, उसमें थोड़े चेंजेस कर लेंगे हम। इस क्वेरी को थोड़ा जूम कर लेते हैं। इंसर्ट इनटू हमारे व्यू का नेम, जो हमारी टेबल के लिए क्वेरी होती है वही क्वेरी यहाँ चलती है। एस टी यू व्यू नाम से बनाई थी हमने, एस टी यू व्यू लिख देते हैं हम यहाँ पर, ठीक है। और उसके अंदर हमारे पास में कौन कौन से कॉलम थे, स्कॉलर नंबर लिया था हमने एक तो, और एक हमने एस नेम लिया था। देन उसके बाद में हम क्या कर लेते हैं, इसमें वैल्यू स्टोर करवा लेते हैं। वैल्यूज के अंदर हमारे पास में क्या क्या वैल्यू होगी, स्कॉलर नंबर है, कुछ भी वैल्यू रख लेते हैं लाइक आर जे जीरो वन। और उसके बाद में हमारे पास में क्या है, एक है नेम का कॉलम। तो नेम का कॉलम है तो हम इसके अंदर कुछ भी नेम स्टोर करा लेते हैं लाइक अजय। ये दो वैल्यू हमने करवा दी स्टोर। तो हमने एक क्वेरी लगाई इंसर्ट इनटू व्यू का नेम, जैसे इंसर्ट इनटू टेबल का नेम होता है वैसे इंसर्ट इनटू व्यू का नेम। देन हमारे व्यू के अंदर कौन कौन से कॉलम थे, दो कॉलम थे, कौन कौन से थे मैं यहाँ पर आपको दिखा भी देता हूँ, क्योंकि मैं sql view, sql योग ये सॉफ्टवेयर है जो यूज कर रहा हूँ, इसके अंदर आप जी यू आई इंटरफेस भी देख सकते हो। अब यहाँ पर व्यू अलग से दिखाई जरूर दे रहा है आपको, लेकिन मतलब अगर आप वो ब्लैक स्क्रीन यूज करते हो, सी एल आई यूज करते हो, कमांड लाइन का यूज करते हो, तो वहां पर आपको इतना इंटरफेस देखने को नहीं मिलता। तो इसके हमारे रेफरेंस के लिए अच्छा भी है, इसको यूज करना भी ईजी है। तो हमें यहाँ पर दिख रहा है कि इंसर्ट इनटू एस टी यू व्यू, और इसके अंदर हमने एक क्वेरी को लगाया और इसको हम रन करके देख लेते हैं एक बार, और हमारी क्वेरी सक्सेसफुली रन हो चुकी है। क्वेरी रन हो गई है। चेक करें कि हमारे व्यू के अंदर कोई डेटा आया भी कि नहीं आया। तो सिलेक्ट क्या लिखते हैं हम इसके बाद में, स्टार फ्रॉम टेबल का नेम लिखते हैं, लेकिन अब के बार हम क्या लिखेंगे, व्यू का नेम, क्योंकि हम व्यू पे काम कर रहे हैं। तो ये हमने व्यू का नेम लिखा और उसके बाद में क्या कर देते हैं, इस क्वेरी को रन कर देते हैं। ये रहा रन करने का ऑप्शन, और ये देखिए हमारी क्वेरी रन हो चुकी है और हमारा डेटा निकल कर आ चुका है।
सेम इसी तरीके से अब हमें ये देखना है कि जो ये मैंने डेटा अपडेट किया है व्यू के अंदर, क्या वो मेरा टेबल के अंदर भी अपडेट हुआ है या नहीं हुआ। टेबल के अंदर भी चेंज होना चाहिए क्योंकि updatable view मैंने बनाया है, तो updatable view बनाया है तो हमारा टेबल में चेंज हुआ या नहीं हुआ देखें तो ये देखिए हमारी टेबल के अंदर भी ये डेटा ऑलरेडी ऐड हो चुका है। देखो स्कॉलर नंबर चला गया, एस नेम चला गया, टेबल के अंदर बाकी कॉलम भी थे लेकिन बाकी कॉलम की वैल्यू क्या हो चुकी है, नल सेट हो चुकी है। क्यों? क्योंकि मैंने तो व्यू में चेंजेस किए थे, व्यू में ये दो डेटा था तो ये दोनों डेटा तो ऐड ऑन हो गए और बाकी जगह पर क्या लिखा हुआ आ रहा है, नल लिखा हुआ आ रहा है। तो इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, एक व्यू Create कर सकते हैं और व्यू में चेंजेस करूंगा तो टेबल में चेंज होगा, टेबल में चेंज करूंगा तो मेरा व्यू में चेंज होगा। तो updatable view बनाने का ये तरीका हो गया। अब हम क्या बनाते हैं, एक नया व्यू बनाते हैं और वो व्यू हम मल्टीपल टेबल का, क्योंकि मैंने दो टेबल ऑलरेडी बना चुका हूं, आपने देखा होगा एक मार्क्स वाली टेबल बनाई थी मैंने, एक स्टूडेंट वाली बनाई थी। अब मैं दोनों का इस्तेमाल करते हुए एक नया व्यू बनाता हूं और देखते हैं कि फिर इसमें कुछ चेंजेस होते हैं कि नहीं होते हैं। तो देखिए सबसे पहले व्यू का नाम, अब क्या हम कुछ नया नाम ले लेते हैं, एस टी यू व्यू तो हम पहले बना चुके हैं, एस व्यू बना लेते हैं इसका नाम। create view, व्यू का नेम एज सिलेक्ट। अब देखो क्योंकि दो टेबल यूज कर रहे हैं तो हमने टेबल का नाम और उसका कॉलम का नेम दोनों साथ में लिखने पड़ेंगे। तो हमने लिखा स्टूडेंट टेबल का स्कॉलर नंबर यूज करना है, स्टूडेंट टेबल का एस नेम कॉलम यूज करना है और स्टूडेंट मार्क्स टेबल जो है हमारे पास में उसका मार्क्स वाला जो हमारा कॉलम है वो यूज कर रहे हैं। मतलब मैं एक टेबल के तो दो कॉलम ले रहा हूं और मार्क्स वाली टेबल का एक ही कॉलम ले रहा हूं जिसका नाम है मार्क्स। कौन कौन सी टेबल से ले रहा हूं, स्टूडेंट टेबल से, स्टूडेंट मार्क्स टेबल से। सिलेक्ट की क्वेरी आपको आती है लगानी, create view, व्यू का नेम लिखा, एज लिखा और इसके बाद में ये तो हमने पूरी की पूरी क्या लिखी है, सिलेक्ट की क्वेरी लिखी है। उसके बाद में वेयर क्लोज लगाया हुआ है मैंने। वेयर क्लोज के अंदर जो देखो अब मैं कॉम्प्लेक्स क्वेरी बना रहा हूँ, कॉम्प्लेक्स क्वेरी जब भी बनेगी तब भी हमारा read-only view बनेगा, तो ये मेरा read-only view बनने वाला है। अब मैंने यहाँ पर क्या किया, स्टूडेंट लिखा है यहाँ पर हमारे पास में, स्टूडेंट टेबल का स्कॉलर नंबर और स्टूडेंट मार्क्स टेबल, उसके अंदर भी मैंने स्कॉलर नंबर लिखा हुआ है तो उसका भी स्कॉलर नंबर, जहां जहां पर मैच होते हैं वो हम जुड़कर क्या बन जाना चाहिए, एक व्यू बन जाना चाहिए। तो हमने इस तरीके से क्या कर दिया, एक व्यू Create कर दिया है। अब देखें इस क्वेरी को रन करते हैं और रन करने से ये देखिए हमारी क्वेरी सक्सेसफुली रन हो चुकी है और यहाँ पर मैं रिफ्रेश करके आपको दिखाता हूँ तो हमारा व्यू भी बनके रेडी हो चुका है। देखिए दो व्यू बन गए हैं, एक एस टी यू व्यू और एक एस व्यू नाम से हमारा व्यू बन चुका है। अब मैं क्या करता हूँ, एक इंसर्ट की क्वेरी आपको चला के दिखाता हूँ मार्क्स टेबल में और एक बार एस व्यू को आपको सिलेक्ट की क्वेरी से चला के दिखाता हूँ। Then उसके बाद में वीडियो को ओवर करते हैं क्योंकि वीडियो काफी पहले ही लंबी हो चुकी है। तो सबसे पहले एक इंसर्ट की क्वेरी देख लेते हैं हम। इंसर्ट की क्वेरी मैं स्टूडेंट मार्क्स टेबल के अंदर चला लेता हूँ।
मैं इन्हीं के अंदर चेंजेस कर देता हूँ क्योंकि इसमें चेंजेस करना इजी है। अगर आप ये कंसोल के ऊपर काम कर रहे होते तो काफ़ी डिफिकल्ट होता है बार बार चेंज करना। यहाँ पर मल्टीपल पैनल्स ओपन करके आप काम कर सकते हो। तो हमने insert into student marks, student marks table के अंदर मैं कुछ एंट्री इंसर्ट कर लेता हूँ। कौन कौन से कॉलम लिए थे मैंने उसके अंदर, हमारे पास में उसमें था स्कॉलर नंबर था और मार्क्स आईडी था, marks underscore ID comma scholar number, और हमारे पास कौन सा कॉलम था उसके अंदर, मार्क्स का कॉलम था। ये हमने ले लिए। वैल्यूज डाल देते हैं, मार्क्स आईडी के अंदर हम डाल देते हैं लाइक आईडी डाल दी हमने वन, देन उसके बाद में स्कॉलर नंबर डालना है हमारे पास में आर जे जीरो वन ले लेते हैं हम। देन उसके बाद में हमारे पास में मार्क्स, मार्क्स डाल देते हैं सेवेंटी। तो ये वाली क्वेरी को हम रन करना चाहते हैं। जिस भी क्वेरी को रन करना होता है sql योग में क्या करना है, अपने cursor को बस उसके ऊपर जाके रख दीजिए। इस मतलब यहाँ से लेकर इस सेमी कॉलम तक के बीच में कहीं पर भी अपना cursor रख दीजिए, वही क्वेरी रन होगी, बाकी क्वेरी रन ही नहीं होगी। तो मैंने एक नई क्वेरी लिख दी है, इस पर रन करते हैं। ये मेरी क्वेरी सक्सेसफुली रन हो चुकी है। अब मैं क्या करता हूँ, आपको एस व्यू वाला, अब मैं आपको एस व्यू वाला जो मेरा व्यू बना है नया व्यू, उसको चला के दिखाता हूँ। इसके ऊपर मैंने अपना रखा, अब ये वाली क्वेरी चला के देखते हैं। और ये देखिए हमारी ये क्वेरी चल चुकी है। और इस क्वेरी को चलने के बाद देखिए एस व्यू वाली के अंदर scholar number R J zero one आ गया, जो कि हमारे स्टूडेंट टेबल से आया है। एस नेम कहाँ से आया है, स्टूडेंट टेबल से आया है। मार्क्स कहाँ से आया है मेरा, मार्क्स वाला जो मेरे पास में जो डेटा आया है वो मेरा मार्क्स टेबल से आया है। तो बेस टेबल में चेंज कर रहा है मैंने, ओरिजिनल बेस टेबल में चेंज करूंगा तो व्यू में तो चेंज हो गई। अब मैं इसका उल्टा करके देखता हूं कि क्या होगा क्या नहीं होगा। अब एरर आएगी, मैं आपको एरर दिखाता हूं। तो हम क्या करने वाले हैं, अब मैं एस व्यू जो मेरा व्यू बना है, एस व्यू वाला व्यू के अंदर मैं कुछ इंसर्ट करवाने की कोशिश करता हूं या अपडेट कराने की कोशिश करता हूं तो मेरा चेंज नहीं होगा। ये डिलीट भी करवाऊंगा तो भी डिलीट भी नहीं होगा। करके देखते हैं, यहाँ पर मैं डिलीट की क्वेरी लगा देता हूं, delete from S view where scholar underscore number equals to R J zero one. ये मैंने क्वेरी लगाई, डिलीट फ्रॉम, डिलीट की सॉरी स्पेलिंग सही नहीं है, वो सही कर लेते हैं पहले। Delete from S view where scholar number equals to this, ये क्वेरी मैं लगाता हूं और इसको एग्जीक्यूट करके देखते हैं, देखते हैं क्या आएगा हमारे पास में। देखिए एरर जनरेट हो गई है। तो हमारे पास में एरर क्या आ गई है यहाँ पर, ये देखिए can not delete a join view.
मतलब क्या हो गया कि हमने जो व्यू बनाया था वो ज्वाइन ऑपरेशन का यूज करते हुए, मतलब दो टेबल को जोड़ते हुए बनाया हुआ है, तो इसके ऊपर हम कोई भी डीडीएल की, सॉरी, डीएमएल की क्वेरी को एग्जीक्यूट नहीं कर सकते हैं। तो मतलब ये जो व्यू बना है हमारा एस व्यू वाला, ये हमारा updatable view नहीं है, read-only view है, तो इसके ऊपर अब कोई भी चेंजेस हम नहीं कर सकते हैं। तो इस वीडियो के अंदर मैंने आपको read-only view वाला भी बता दिया, updatable view भी बताया, क्वेरीज रन करके भी बता दिया, थ्योरी भी बता दी है। तो ये सारा कुछ था व्यू के बारे में। अभी भी अगर आपका व्यू से रिलेटेड कोई भी डाउट पेंडिंग रह गया है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। आज की क्लास के लिए इतना ही रखेंगे। Thank you.